This video is brought to you by 5paisa.com. Download the app now.
नमस्कार, मैं हूँ आलोक जोशी और आप देख रहे हैं बिज अड्डा। दुनिया है मेरे पीछे लेकिन मैं तेरे पीछे, यही गाना याद आ रहा है जब Paytm के फाउंडर विजय शेखर शर्मा कहते हैं कि उन्हें टेस्ला का इंतजार है। वो अकेले नहीं हैं, भारत में बहुत सारे लोग हैं जिन्हें शायद टेस्ला का इंतजार है। चीज़ ही ऐसी है, बिजली से चलने वाली कार और किसी भी लग्जरी कार को टक्कर देती है, स्पीड में भी आराम में भी। यानी बचत है, पेट्रोल की जगह बिजली से चलेगी और साथ में शान की सवारी भी है। हालाँकि इसे पाना ना तो आसान है और ना ही सस्ता। लेकिन इस वक्त अगर भारत के शेयर बाजार का हाल देखें तो सबसे ज़्यादा लोगों को इंतज़ार है Paytm के IPO का। कंपनी सेबी में अर्जी लगा चुकी है और खबर है कि वो देश का सबसे बड़ा IPO लाकर 16,600 करोड़ रुपए जुटाने की तैयारी में है। लिस्टिंग से पहले ही कंपनी के शेयर अनलिस्टेड शेयरों के कारोबार में भी तहलका मचा रहे हैं और जोमैटो को मिले धमाकेदार रिस्पांस के बाद लोगों के हौसले भी बुलंद हैं कि Paytm भी ब्लॉकबस्टर ही साबित होगा। IPO की इस धूम में हिस्सा लेने का एक आसान तरीका आपके पास भी है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 5 पैसा का लिंक है, उसे क्लिक करके एक फ्री डीमैट अकाउंट आप खोल सकते हैं और INVEST200 coupon code भी लगा देंगे तो 200 रुपए का क्रेडिट भी पा सकते हैं। बाजार और निवेश के बारे में सीखने के लिए भी वहां काफी कुछ है। हाँ, नियम और शर्तें तो आप पढ़ ही लेंगे, लेकिन इस वक्त बात Paytm के IPO की नहीं, टेस्ला की हो रही है। विजय शेखर शर्मा उर्फ VSS, जो Paytm के प्रमोटर हैं, उन्होंने कहा है कि वो टेस्ला को खरीदना चाहते हैं, टेस्ला कार को खरीदना चाहते हैं, टेस्ला कंपनी को नहीं। वो एक टेस्ला खरीदना चाहते हैं और उसका इंतज़ार भी कर रहे हैं। लेकिन उनकी शर्त है, उनकी शर्त यह है कि टेस्ला भारत में अपनी फैक्ट्री लगाए, यानी वो Made In India Tesla खरीदना चाहते हैं। Paytm आपको पता ही होगा भारत के digital India अभियान का बड़ा चेहरा रहा है। जब नोटबंदी हुई थी उसके बाद जब डिजिटल पेमेंट का कारोबार चला तो उसमें Paytm का विज्ञापन जम के चला है। Paytm पर बहुत से लोगों ने लेन देन किया और एक तरह से Paytm trending हो गया। और इस वक्त VSS का ये बयान Make In India की वकालत करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। खास बात यह है कि दो ही दिन पहले टेस्ला के CEO Elon Musk ने कहा था कि वो भारत में टेस्ला कारें बेचना तो चाहते हैं, लेकिन यहाँ की ऊंची इंपोर्ट ड्यूटी, जो उनके हिसाब से दुनिया की सबसे ऊंची इंपोर्ट ड्यूटी है, उनके रास्ते की बाधा साबित हो रही है। यानी उस इंपोर्ट ड्यूटी की वजह से वो गाड़ी जब यहाँ लाके बेचेंगे तो ये बहुत महंगी बिकेगी। मस्क की आवाज़ में तुरंत आवाज़ मिलाई Hyundai India के CEO सेओब किम ने। उन्होंने भी कहा कि अगर सरकार बाहर से बनी बनाई कार लाने पर इंपोर्ट ड्यूटी घटाएगी तो इससे इंडस्ट्री को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और इससे भारत में इलेक्ट्रिक कारों का चलन बढ़ाने में भी सहूलियत होगी।
लेकिन ऐसा नहीं है कि सबकी राय ऐसी ही है। तो भारत के जाने माने स्टार्टअप स्टार हैं ओला के भविष्य अग्रवाल। भविष्य ने इस पर सख्त ऐतराज जताया है। उनका कहना है कि हमें अपने आप गाड़ियां बनाकर उन्हें अपने बाजार में जमाने की भारतीय उद्योगों की क्षमता पर विश्वास होना चाहिए और ये भरोसा दिखाना चाहिए, न कि इंपोर्ट पर। यहाँ यह याद रखना चाहिए कि ओला इलेक्ट्रिक टू व्हीलर लाने का ऐलान कर चुकी है और उसकी बुकिंग भी उसने खोल दी है, जिसको अच्छा रिस्पांस मिला है। साफ है कि टेस्ला हो या हुंडई, उनके लिए भारत का बाजार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए इतनी आसानी से खुलने के आसार नहीं दिख रहे हैं जितना वो सोच रहे हैं या जितने के लिए वो कोशिश कर रहे हैं। बिज अड्डा में आज इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।